किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि यूं तो रक्तदान और कन्यादान महांदान है लेकिन आज के जमाने में वक्तदान भी अपने आप में बहुत बड़ा दान है नमस्ते दोस्तों मैं हूँ आरजे कार्थेक वहाँ पर जाकर बढ़ी आसी उन्होंने चोटी से पार्टी कर ली पार्टी खत्म होने का आया थी वो पैसे लेने के लिए बिल लेकर के बेटर आया तब ही चारों के बीच में एक डिस्किशन शुरू हुआ कि आज से 40 साल के बाद में हम चारों फिर से मिलेंगे तब तक नहीं मिलेंगे 40 साल के बाद में मिलेंगे और इसी होटल में मिलेंगे और पार्टी करेंगे और उस दिन जो सबसे आखरी में आएगा उसको बिल के पैसे देने चारों ने का वह बहुत बड़ी है वह बच्चों वाली शर्त लगती हो लग दे तो 40 साल के बाद मिलने का डिसाइड हुआ वो जो वेटर था वो सारी बात सुन रहा था उसने का ठीक है अगर आप 40 साल बाद आते हैं और मैं यहीं रहा तो मैं भी आपकी 40 साल बाद वाली पार्टी देखना चाओंगा 40 साल कब बीद गए मालूम नहीं चला पूरे शहर का नक्षा बदल गया मल्टी स्टोडी बिल्डिंग बन गई, फ्लाइवर बन गई सब कुछ चेंज हो गया और चारों दोस्त जो थे उनकी जिन्दगी तो कम्प्लिटली अलग-अलग हो चुकी थी कोई इंजिनिरिंग के लिए दूसरे शहर में चला गया था कोई सरकारी कॉलेज में दाखिला ले रहा था कोई अपना बिजनस शुरू कर चुका था सब ने अपनी अपनी जिन्दगी जीना शुरू कर दिया था और जिन्दगी में बहुत आगे बढ़ चुके थे 40 साल बीतने के बाद में सबको तारीख याद थी एक जनवरी को मिलना था शाम के लगबग 6 बजे होंगे वो जो होटेल थी वो 5 स्टार होटेल बन चुकी थी वो जो वेटर था उसका मालिक बन चुका था भूला एक लगशरी कार आकर के रुकती है और उसमें से मनीश निकलता और जाकर के सीधा होटेल में देखता है तो जो सेड बन चुका था भूलाओ पैचान जाता के ता रे आप आगए क्या बात है आपके लिए प्रमीन सर्ण ने टेबल बुक करवा दी आप बैठिये और आपने मुझे पैचान है कि मैं वही वेटर हूँ जो उस दिन था क्या बात है आप तो मालिक बन गया मनिश को इस बात के खुशे हो रही थी कि मैं पहले आगया मुझे बिल नहीं चुकान है तीनों इंतजार कर रहे थे प्रमीन आ जाया तभी वो जो सेट था भोला जो कि उसका मालिक था फाइस्टा होटल का वाया उसने का रहे आप शुरू कीजिए उनका प्रमीन सर का कॉल आया था कि थोड़ा देरी से आएंगे आप शुरू कीजिए तो तीनों की बातची था स प्रमीन तो आया ही नहीं उन्हें अंदर से थोड़ा भी लग रहा था कि दोस्ते नहीं मिले और वो भारी मन से सोच रहे थे कि आप बिल पे करते हैं निकलते हैं तभी वापस से सेठ आया भोला उसने का कि आपका बिल जो पे कर दिया गया है तो तीनों चौंक के कि प्रमी लेकिन पिता जी एक महीने पहले ये दुनिया चोड़ कर चले गए उन्हें बीमारी हो गए थी बीमारी ने घेर लिया था लेकिन उन्हें शर्त याद थी एक जन्वरी की तारीख याद थी इसलिए उन्हें कहा था कि तुम सारे अरेंजमेंट कर देना बस उन्हें बताना म जब उनकी सारी पार्टी खत्म हो जाए तो बाद में बता देना वो नहीं चाहते थे कि इतने सालों बाद आप मिलें और आपकी जो खुशी है उसमें दखल पड़ जा तीनों दोस्त रोने लग गए उन्हें समझ में नहीं कि कैसे रियक्ट करें यह चोटी सी कहानी आपकी हमारी जिंदगी कहानी बनती जा रही है आप में और हम में से बहुत सारे लोग अपनों से मिलना बंद कर देते हैं इंतजार कर रहे होते हैं कभी किसी सेलिब्रेशन का यूँ ही अपनों से मिलना शुरू कर दीजिए क्योंकि क्या पता कब कौन हमें छोड़ करके चला जाए आदमी वाकई जो है पानी का बुलवला है छोटी सी कहानी जिसका सार ये समझाता है कि वक्त बिताई अपनों के साथ में ये जो वक्त दान है ये आज के जमाने का बहुत बड़ा दान है माई एफम पर आर्जे कारतिक आपसे एकी बात कहता है चलो अच्छा सुनते हैं अच्छा सुनाने का प्रयास हम करते रहेंगे और आखरी में उपर वाले के आशिरबाद अपनी मेहनत और अपनों के प्यार के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा की दुनिया करना चाहे